Hey guys welcome back to my channel. तो इस वाले वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं कि कौन सा Fixative Spray बेटर है। तो ये दोनों Fixative Sprays जो हम यूज़ करते हैं, जो जनरली आपको शॉप से मिल जाएंगे, ये वाला थोड़ा सा सस्ता आता है, ये थोड़ा सा महंगा आता है। तो हम दोनों को चेक करेंगे और देखेंगे कौन सा वाला बेटर है और क्या किसकी स्पेशलिटी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये वाला तो ये वाला स्प्रे मैंने कुछ 290 के अराउंड मंगाया था सेल में। इसकी ये वाली टेप हटाने की वजह से ये ब्रांड नेम थोड़ा सा हट गया है, लेकिन आप सबने ये देखा ही होगा। इसकी एम आर पी 350 है। ये वाला Brustro का स्प्रे है, ये भी ऑनलाइन मैंने मंगाया था। ये 400 ml में है और ये 200 ml में है। तो आप रेट में थोड़ा ऐसा comparison करना कि ये सस्ता है क्योंकि ये छोटा भी है, ये डबल साइज़ का है, इसलिए थोड़ा महंगा भी होना चाहिए, डबल रेट होना चाहिए एटलीस्ट इसका। तो ये वाला मैंने 650 में मंगाया था, ऑनलाइन ही मंगाया है ये भी, और थोड़ा सा टाइम हो गया मंगाए हुए और अब रेट बढ़ गए हैं, तो 700 कुछ में अब आता है ये, तो काफ़ी ज़्यादा रेट बढ़ गए हैं। Comparison अगर मैं रेट्स में करूँगा तो Brustro वाला थोड़ा सा महंगा है इसके comparison में, लेकिन हम टेस्ट करके देखेंगे कौन सा वाला बेटर है। हो सकता है ये वाला बेटर हो तो थोड़ा ज़्यादा पैसा देना बनता हो, इसलिए हम टेस्ट करके देखेंगे, फिर बताएंगे कौन सा वाला हमें ख़रीदना चाहिए। टेस्ट शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इनको यूज़ कर रहे हो तो आप ज़रूर मास्क पहन लो या फिर रुमाल बांध लो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, इनको इनहेल नहीं करना चाहिए, आपके लिए हेल्थ के लिए बहुत ख़राब है, इसलिए आप प्लीज़ मास्क का यूज़ करना। तो मैं भी मास्क पहन के रेडी हूँ और अब हम पहले ये वाला स्प्रे ट्राई करेंगे इस वाले स्फेयर पे। और आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप स्प्रे कर रहे हो तो पास से नहीं करना है, थोड़ा दूर से हम स्प्रे करते हैं, क्योंकि पास से करोगे तो बहुत गीला गीला हो जाएगा और आपकी पेंसिल के फैलने का डर रहता है और पेपर भी, शीट भी ख़राब हो सकती है। इसलिए हम थोड़ा सा दूर से इस तरह से पकड़ के, मैं ट्राई करूँगा कि इस पर स्प्रे ना जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे न्यूज़पेपर रखा है और थोड़ा गैप में इस तरह से मैंने स्प्रे इस पर कर दिया। अब हम दूसरा वाला स्प्रे करेंगे इस पर, थोड़ा सा तब तक ये ड्राई होगा। अब हम दूसरा वाला स्प्रे ट्राई करते हैं, इसके लिए भी सेम है, आप थोड़ा सा दूर रखोगे ऐसे ताकि ज़्यादा गीला ना हो और स्प्रे भी अच्छे से हो जाए। थोड़ा सा टेढ़ा करके रखना होता है। इसको भी हम अब ड्राई होने देंगे। चलो जब तक ये ड्राई हो रहा है तब तक मैं आपको बताता हूँ कि Fixative Spray क्यों यूज़ करते हैं और अगर आपने कभी यूज़ नहीं किया तो आपको क्यों यूज़ करना चाहिए। इससे एडवांटेज क्या होता है कि इससे आपका स्केच एकदम फिक्स हो जाता है उस पेपर पे, आप कहीं भी हाथ मारोगे वो फैलेगा नहीं, पेंसिल ख़राब नहीं होगी, क्योंकि कुछ टाइम बाद पेंसिल उड़ जाती है, जहाँ भी टच होगा वहाँ पे थोड़ा सा आपका पेंसिल का कार्बन हट जाएगा, graphite हट जाएगा, लेकिन आपने ये स्प्रे कर दिया तो वो हमेशा के लिए ऐसा ही प्रिजर्व हो जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको <clears throat> अपनी ड्राइंग को बचा के रखना है लंबे टाइम तक, या फिर आप कमीशन आर्ट कर रहे हो तो उसमें तो बहुत ही ज़रूरी है। अब ये दोनों ड्राई हो चुके हैं। अगर आप कम क्वालिटी में वीडियो देख रहे हो तो थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा लो ताकि मैं पास से आपको दिखा पाऊँ कि ये कैसा लग रहा है। तो अगर आप इसमें ध्यान से देखोगे, मैं थोड़ा सा इसको कंट्रास्ट वगैरह चेंज करूँगा ताकि आपको दिख जाए क्लियरली। ये वाइट वाइट जो डॉट्स हैं ये हमारे स्प्रे से आए हैं।
ये ये देखो, ये हट जाएगा। तो थोड़ा रफ सा फील हो रहा है अभी। और एक फ़ायदा क्या स्प्रे से होता है, जब आप ब्लैक करते हो पूरा पेज डार्क है, ये चारकोल पाउडर है तो काफ़ी स्मूथ हो जाता है। ये पास करने की वजह से जो मैंने कंट्रास्ट दिया उसकी वजह से थोड़ा लग रहा होगा, अदरवाइज़ ये देखो आप एकदम स्मूथ ब्लैक हो जाता है। तो थोड़ा सा मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, ये वाइट पोर्शन जो है, हल्का ब्लैक डॉट्स, हल्के वाइट डॉट्स, वाइट एक्चुअली इससे आता है, ब्लैक ये चारकोल की डॉट्स होंगे। ये हमारा Brustro वाला है, इसमें वाइट डॉट्स बहुत कम है और ये स्मूथ हुआ है काफ़ी। ये जब मैं टच कर रहा हूँ तो मुझे बहुत रफ़ फील हो रहा है, बहुत ज़्यादा ग्रेनी ग्रेनी सा रफ़ सा फील हो रहा है। लेकिन Brustro वालों को मैं टच करता हूँ तो बहुत प्लेन और स्मूथ सा है, वो टेक्सचर नहीं है, वो वाइट पार्टिकल जो है वो भी नहीं है, वो आटे की तरह हाथ में आते हैं। अब देखो एक बार उंगलियों से comparison करते हैं, मेरे दोनों उंगली क्लीन है। अगर मैं इस वाले पर रब करता हूँ तो ये हल्का हल्का भी आ गया, तो मतलब एक लेयर हमें और उसकी लगानी पड़ेगी फिक्सेटिव की। और ये हल्का सा इसमें भी आया है, तो एक लेयर और लगेगी अभी इसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा कार्बन है। तो दोनों ही इस चीज़ में बराबर हैं, थोड़ा सा और लगेगा तो नहीं आएगा। अदरवाइज़ अगर डायरेक्ट मैं कार्बन पे लगा रहा होता तो ये उंगली बिल्कुल काली हो जाती मेरी। तो comparison में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, शायद काम दोनों सिमिलर ही कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं Brustro वाला देखूंगा तो स्मूथ टेक्सचर देता है थोड़ा सा, और ये थोड़ा सा रफ देता है। इस पर क्या करना पड़ेगा आपको, करने के बाद जब ड्राई हो जाता है तो एक बार कपड़े से थोड़े वाइट पार्टिकल्स हटाने होंगे, कपड़े से या हाथ से। फैलेगा नहीं क्योंकि फिक्सेटिव है तो अपना फिक्स हो चुका है, वो फैलने का टेंशन नहीं है। बस थोड़ा सा मैंने जितना स्प्रे मारा है उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपको मारना पड़ेगा, तो ये दोनों बिल्कुल परमानेंट फिक्स हो जाएंगे।
गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करना, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर आपको कोई और वीडियो देखनी है, कुछ और समझना है, comparison करना है, तो आप कमेंट से मुझे बता सकते हो, मैं उसके comparison वीडियो डाल दूंगा। और कुछ सीखना है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं उसकी एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।